बजट आने से सोलन के लोगों के चेहरों पर खुशी नजर आ रही है, क्योंकि चुनावों के समय जिस बजट का लोग इंतजार कर रहे थे, वैसा ही बजट लोगों को देखने को मिला। ये बजट मध्यवर्ती लोगों के लिए बहुत ही लुभावना है, क्योंकि इस बजट से टैक्स की सीमा को बढ़ा दिया गया है, जिसकी वजह से आम आदमी को राहत मिली है। पेंशनरों को लुभाने के लिए 40 साल से लटकी one rank one pension scheme को भी चालू कर दिया गया है। महिलाओं को मैटरनिटी लीव को बढ़ा दिया गया है। इस बजट से हर वर्ग को खुश करने का प्रयास किया गया है और इस बजट से आने वाले चुनावों में भाजपा सरकार ने मतदाताओं के दिलों में जगह बनाने का प्रयास किया है। सोलन महाव्यापार मंडल के अध्यक्ष कुशल जेठी ने बताया, जो टैक्स की सीमा पहले ढाई लाख थी, उसे बढ़ाकर पाँच लाख रुपए कर दिया गया है, जो मोदी सरकार द्वारा उठाया गया एक बहुत अच्छा कदम है। उन्होंने खुशी जाहिर करते हुए कहा कि इस बजट को पेश कर मोदी सरकार ने छप्पन इंच का सीना जरूर दिखा दिया है, क्योंकि पाँच लाख तक की आय पर किसी को भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा। वहीं कांग्रेस प्रवक्ता जगमोहन मल्होत्रा ने कहा कि इस बजट में एक बार फिर से हिमाचल वासियों के साथ धोखा हुआ है। इस बार भी हिमाचल को कुछ नहीं मिला है। हिमाचल रेल मार्ग की इंतजार कर रहा था, लेकिन कोई घोषणा नहीं हुई, इसलिए ये बजट उनके हिसाब से एक चुनावी बजट से ज्यादा कुछ नहीं है।
आज का दिन भारत के इतिहास में स्वर्ण अक्षर से लिखा जाएगा। आम आदमी हिंदुस्तान का जो इतने वर्षों से चाह रहा था कि मुझे कोई रिलीफ दे तो आज हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी एक मसीहा बन के आम आदमी के लिए आए हैं, जो उन्होंने आज इतनी रिलैक्सेशन आम आदमी को दी है कि आम आदमी इनका कभी भी कर्जा नहीं उतार सकता। जो ढाई से पाँच लाख इनकम टैक्स में छूट दी है, आज तक किसी सरकार में दम नहीं था। और ये दिखाया मोदी जी ने छप्पन इंच का सीना कि ये होता है, ऐसे आम आदमी को राहत दी जाती है और उसके लिए बड़ा दिल चाहिए और ये माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने दिया है।
बजट जो है ये चुनावी साल होने के नाते इसमें मिडिल क्लास और सैलरीड के लिए सरकार ने काफ़ी जो है खुश करने का प्रयास किया है। जिस तरह से उन्होंने जो है आयकर की सीमा को पाँच लाख कर दिया है, कोई टैक्स नहीं लगेगा। इस तरह से मुझे लगता है कि मिडिल क्लास पे इन्होंने ज़्यादा फोकस करने की कोशिश करी है। किसानों के लिए भी कह रहे हैं कि छः हज़ार रुपये जो है उनको हम सालाना देंगे। मेरा जो इसमें चिंता का विषय वो है कि जो सताईस लाख करोड़ से ज़्यादा का जो हमारा खर्चा होना है, उसकी आमदन कैसे आएगी? सब लोग खर्चे का हिसाब तो करते हैं, पर इनकम कहाँ से आएगी? अगर आप देखा जाए कि पाँच लाख तक के जो लोगों को उन्होंने आयकर से माफ़ कर दिया है, तो करीबन तीन करोड़ लोगों को इससे सही सही मायने में जो है फ़ायदा पहुँच रहा है। वो टैक्स नेट से बाहर आ जाएँगे, पर अब तीन करोड़ लोग सीधे ही बाहर चले जाएँगे। अब जीएसटी में जिस तरह से उन्होंने बदलाव किया है कि 40 लाख रुपए तक किसी को जीएसटी नंबर लेने की ज़रूरत नहीं है, तो इससे जो है लोगों का टैक्स बेस कम होगा।
हिमाचल वासियों को बड़ी उम्मीदें थी कि शायद हिमाचल के लिए कोई विशेष पैकेज, किसी प्रकार की घोषणा हिमाचल के लिए होगी और हिमाचल के जो संसद सदस्य हैं, उन्होंने अपनी कोई राय केंद्रीय सरकार को हिमाचल के बारे में दी होगी। मगर ऐसा लग रहा है कि हिमाचल तो बिल्कुल उनकी नज़र में आया ही नहीं, ना रेलवे में सरकार ने कुछ दिया, ना किसी और प्रकार की योजना हिमाचल प्रदेश के लिए घोषित हुई है। इससे हिमाचल वासियों को बड़ी बजट में निराशा हुई है।